दोस्तों, हम कोई भी फाइनेंशियल एडवाइजर या फाइनेंशियल एक्सपर्ट नहीं है। इस वीडियो को देखने से पहले आपको बता दें कि इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी इंटरनेट के थ्रू ली गई है और ये सारी की सारी हमारी पर्सनल रिसर्च स्टडी है। इस वीडियो में स्पॉन्सर कंटेंट भी हो सकता है, तो जो भी आप इन्वेस्टमेंट करें उससे पहले आपको यही सजेस्ट करेंगे कि आप अपनी तरफ से भी सारी स्टडी और रिसर्च को कर लीजिए, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट करें। इस वीडियो को देखने के बाद आपके द्वारा की गई कोई भी इन्वेस्टमेंट, लीगल इंजरी या फिर ट्रेडिंग के प्रॉफिट या लॉस दोनों की हमारी कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस और एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बनाया गया है। हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, आप सभी के सामने फिर से हाजिर हूं लेकर यहाँ पे bitcoin की सारी की सारी ताज़ा अपडेट। दोस्तों, आज भी हम लोग करने वाले हैं technical analysis को, साथ ही यहाँ पे देखने वाले ढेर सारी क्रिप्टो न्यूज़ को जो कि आप लोगों के लिए यहाँ पे काम की हो सकती है। तो वीडियो को शुरू से आप पूरा जरूर देखिएगा। बाकी दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि दोस्तों, अगर अभी तक आपने technical analysis के कोर्स में एनरोल नहीं कराया तो आप इसमें एनरोल यहाँ पे कर सकते हैं। और अभी फिलहाल में यहाँ पे चल रहा है ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पे क्रिप्टो कोर्स के ऊपर। साथ ही अगर आप यहाँ पे लाइफ टाइम का सिग्नल ग्रुप लेना चाहते हैं तो फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट है, वन ईयर का लेना चाहते हैं तो थर्टी परसेंट का डिस्काउंट है। और अगर आप यहाँ पे सीखना चाहते हैं कि किस तरह फंड को मैनेज करा जाता है, प्रॉपर MONEY MANAGEMENT को, तो वो अभी आपको यहाँ पे फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट यानी कि फिफ्टीन डॉलर पे मिल रहा है। बाकी अधिक इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस mail I D pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस Telegram I D at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है, तो मैं आपको वहीं पर मिलने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर देखते हैं कि मार्केट यहाँ पे हमें क्या दिखा रहा है एंड आज की न्यूज़ यहाँ पे क्या है। सो फाइनली दोस्तों, मैं आ चुका हूँ bitcoin के चार्ट के ऊपर। यह है दोस्तों bitcoin bitmex चार्ट। एंड जैसे कि कल हम सभी ने यहाँ पे एक पंप देखा था, फिर मार्केट थोड़ा सा साइडवेज में था और मैंने कल एक चीज़ भी बताई थी कि यहाँ पर हमें वॉल्यूम कुछ खास देखने को नहीं मिला है, तो स्टिल पॉसिबिलिटी हो सकती है कि यहाँ पर हमें ज़्यादा कुछ मोमेंटम देखने को ना मिले। और आज हमें यहाँ पर bitcoin के अंदर लगभग लगभग जितना कल पंप देखने को मिला था उतनी ही सेलिंग देखने को भी मिली है। तो हालांकि थोड़ा सा मेजर, अ, यहाँ पे हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा पैनिक है मार्केट के अंदर, लेकिन इसकी जो सेलिंग के पीछे मेन रीज़न है वो है दोस्तों यहाँ पे माइनर्स, क्योंकि माइनर्स ने आज करीबन करीबन यहाँ पे सात हज़ार bitcoin एक ही सिंगल डे के अंदर बेचे हैं। अ, अगर इसका आप थोड़ा एकदम एग्जैक्ट फिगर की बात करें तो सेवन वन फाइव थ्री bitcoin जो कि sixty eight million dollar worth के यहाँ पे बनते हैं। तो इसके कारण यहाँ पे आज बहुत ज़्यादा ही सेलिंग प्रेशर बना है मार्केट के अंदर एंड स्टिल मार्केट डाउनवर्ड आ रहा है। यहाँ पे अगर आप थोड़े से वरी हैं कि मार्केट का क्या होगा, तो यहाँ पर मार्केट को एक बहुत अच्छा सपोर्ट मिला हुआ है जो कि लगभग nine thousand one hundred twenty nine या फिर नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर इसके नीचे मार्केट चले जाता है तो फिर मार्केट के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा सस्टेन करना एक अप मार्केट में। जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर है हम अभी भी बुलिश रह सकते हैं, स्टिल अभी हम लोग टारगेट कर सकते हैं टेन के को, लेकिन इसके नीचे फिर थोड़ा सा इम्पॉसिबल टाइप का यहाँ पर काम हो जाएगा। और जो मेजर हमारा लेवल है जिसके बारे में हम बहुत टाइम से बात कर रहे हैं जो कि आठ हज़ार, अ, पाँच सौ के आसपास का है, ये थोड़ा सा क्रूशियल रहेगा क्योंकि यहाँ से अगर कुछ भी चीज़ ब्रेकडाउन करती है तो आठ हज़ार पाँच सौ के लेवल पे आके वो यहाँ पे स्टिक हो सकती है। तो ये कुछ लेवल से जो कि हमें फोकस करना है। एंड इसके साथ अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ ई एम ए रिबन के बारे में, तो ई एम ए रिबन का भी अभी जो सपोर्ट है वो करीबन करीबन आठ हज़ार आठ सौ के आसपास हमें देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो यहाँ पे दोस्तों हमको मिल जाएगा सपोर्ट और इसको अगर मैं ऑफ करता हूँ, बाकी हम लोग बात करते हैं इंडिकेटर्स की, तो मैकडी यहाँ पे जो है वो नीचे की तरफ आ चुका है वाप-, वापस से, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो अब थोड़ा सा बियरिशनेस और यहाँ पे बढ़ सकती है। इसके आरएसआई की बात करें तो आरएसआई स्टिल यहाँ पे 60 को ब्रेक नहीं कर पाया, स्टिल डाउन ट्रेंड में। फिलहाल में जब तक 46 के लेवल के ऊपर है एक ठीक ठाक सा सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा, अगर इसके नीचे ब्रेक हो जाता है तो मार्केट यहाँ पे और ज़्यादा करेक्शन यहाँ पे ले सकता है। तो स्टिल अभी हम लोगों को इस पूरे एरिया को फोकस करना है। अभी हालांकि डेली क्लोजिंग होने में 9 घंटे के आसपास का टाइम बाकी है, क्योंकि वो कल सुबह ही होगी, तो उसके हिसाब से आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हो। और अगर आप यहाँ पे एक और वे से इसको देखने की कोशिश करें तो अगर हम इस वाले लाइन को इस पॉइंट से उठा के इस पॉइंट पे ज्वाइन कर दें तो हमें यहाँ पर एक और फॉलिंग वेज जैसा पैटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि हो सकता है एक बार इस एरिया में विक मारे और फिर यहाँ से वापस से पंप अप करना चालू करें। लेकिन मार्केट अभी भी एक साइडवेज जोन के अंदर है, आप कह सकते हो चौपी जोन में है, जो कि इस पूरे के पूरे ट्रायंगल के अंदर बन रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेड को आप आ, मतलब जितना ज़्यादा अच्छे से आप कर सको उतना करो। अभी मुझे नहीं लगता कि हमें ज़्यादा बड़े टारगेट्स पे फोकस करना चाहिए, लेकिन जब भी मार्केट टेन थाउजेंड के पार या फिर नीचे आठ हज़ार आठ सौ के पार चले जाते हैं, हमें वापस से एक ट्रेंडी मार्केट मिलेगा जहाँ पे कि आप अच्छे खासे टारगेट्स को भी यहाँ पे देख पाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं सीएमई फ्यूचर गैप की। तो सीएमई फ्यूचर में अभी कोई भी गैप नहीं है, ना तो हमें वन डे में देखने को मिल रही है। फोर आवर्स की बात करें तो यहाँ पे भी फिलहाल में कोई गैप नहीं है, एंड वन आवर के हिसाब से देखें तो यहाँ पे भी कोई गैप अभी फिलहाल में नहीं है, तो इसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो। बाकी इसमें अभी तो फिलहाल में कोई गैप हमें देखने को नहीं मिल रही, एंड स्टिल अभी हमारे पास ये वाला लेवल है जहाँ पे कि हिट करने का एक्सपेक्टेड एरिया है, पर जब तक अभी हमारे पास आठ हज़ार आठ सौ का जो लेवल है या जो नौ हज़ार सौ का लेवल है यहाँ पे नहीं ब्रेक होता तब तक कोई टेंशन नहीं है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं डोमिनेंस की। तो bitcoin की डोमिनेंस यहाँ पे गिरना शुरू हो गई, जैसे कि हमने यहाँ पे भी देखा था कि यहाँ पे जो कंसोलिडेशन है वो कोशिश कर रहा है कि bitcoin की डोमिनेंस को यहाँ पे नीचे की तरफ गिरा दिया जाए, और अगर ये नीचे की तरफ गिरती है, क्योंकि अगर मैं वीकली चार्ट के हिसाब से बात करूँ तो लगभग लगभग मार्केट इसमें अच्छा खासा करेक्शन ले सकता है। और यहाँ पर अगर हम फिबोनाची को यूज़ करने की कोशिश करें इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, इसको पहले डिफ़ॉल्ट कर लेते हैं, तो लगभग लगभग डोमिनेंस नीचे गिर सकती है 49% के आसपास। लेकिन इसलिए यहाँ पर एक बहुत अच्छा सपोर्ट है 64 के आसपास, जो कि आपको इस जोन में देखने को मिल जाएगा। और जब भी ये जोन यहाँ पे ब्रेक होता है हम लोगों को डोमिनेंस के अंदर थोड़े से और ज़्यादा गिरावट यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो अभी हमें डोमिनेंस के ऊपर भी फोकस रखना है, क्योंकि अगर चैनल ब्रेक होता है तो ऑलरेडी हम लोगों ने इसकी हाइट को तो नापा है, जिसके हिसाब से डोमिनेंस लगभग 60 के आसपास यहाँ पे ड्रॉप कर सकती है। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास है इथेरियम, एंड ऑब्वियसली बात जब bitcoin गिरेगा तो बाकी सारे कॉइन पीछे कैसे रह जाएं, तो इथेरियम भी यहाँ पे गिरा। लेकिन इथेरियम की एक अच्छी बात यह है कि इथेरियम ने अपना पूरा रेजिस्टेंस यहाँ पे हिट करा है और उसके बाद गिरा है। bitcoin के साथ प्रॉब्लम ये हुई कि bitcoin सुबह जब पंप हो रहा था तो वो पंप हो ही नहीं पाया और वहीं से ड्रॉप लेना उसने स्टार्ट कर दिया। तो इथेरियम की रैली जो थी वो एक कंप्लीटली फॉर्म है, और जैसे मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि ये जोन एक हैवी रेजिस्टेंस जोन रहेगा। यहाँ पे जब भी प्राइस आता है एक्सपेक्टेड रहेगा कि हम वहाँ से एक शॉर्ट का ट्रेड ले सकते हैं, इस वाले लेवल से हम लोग लॉन्ग का ट्रेड ले सकते हैं। बट अभी जो प्राइस है वो इसके अंदर यहाँ पे चॉप्ड हो चुका है, जो कि हमें एक दो दिन में क्लियर हो जाएगा कि मार्केट यहाँ पे कितना ज़्यादा टाइम तक और यहाँ पे सस्टेन करने वाला है। वॉल्यूम की बात करें तो इसमें जो वॉल्यूम है वो वन डे के हिसाब से कम आई है, यानी कि मैं इस वाले मूव को भी यहाँ पे जेन्युइन नहीं मान सकते और ना ही इस वाले मूव को भी जेन्युइन मान पाएंगे, यानी कि अभी भी टाइम है और मार्केट अपने फेसेस को चेंज यहाँ पे कर सकता है। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास कॉइन है लाइट कॉइन। लाइट कॉइन का भी जो रेजिस्टेंस है वो हिट हुआ है, जिसके बारे में हमने कल भी बात करी थी कि ये वाला लेवल टूटना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट ये लेवल नहीं टूटा तो स्टिल प्राइस नीचे आ गया है, जो कि पहला हमारा सपोर्ट था वहाँ पे हिट हुआ है। सेकंड सपोर्ट अभी 41 के आसपास है, वहाँ तक हम इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास कॉइन है चेन लिंक, और चेन लिंक में दोस्तों अभी भी जो रैली है वो लगभग लगभग जारी है, जो कि आप क्लियरली देख सकते हो। थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर यहाँ पे क्रिएट हो रहा है, जो कि स्टिल प्राइस को नीचे ड्रॉप कर सकता है 4.4 तक, तो यहाँ पर एक अच्छा कलेक्टिव जोन रहेगा और ये वाली लाइन वापस इसको सपोर्ट देगी इस पॉइंट पे, तो हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा कि चेन लिंक को लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी बनती है या फिर नहीं। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास कॉइन है binance कॉइन। binance कॉइन आज इसको ब्रेक करने की कोशिश करी थी, जो कि आप इस लेवल को प्रॉपरली देख पाएंगे, लेकिन आज फिर से रिजेक्शन हमें देखने को मिला और वापस से binance कॉइन नीचे के डायरेक्शन में यहाँ पर आ गया। हालांकि अभी यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट है binance कॉइन को लगभग 15.9 से लेकर 15.7 के आसपास, और अगर यहाँ से रिकवरी हो जाती है तो वापस से binance कॉइन यहाँ पे पंप करना स्टार्ट कर देगा, लेकिन स्टिल अभी जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा बेरिश यहाँ पे हुआ है। नेक्स्ट है दोस्तों ऑन्टोलॉजी। ऑन्टोलॉजी का पंप हुआ था, वापस से प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, तो स्टिल एक्सपेक्टेड रहेगा 0.58 का लेवल, हालांकि 0.75 के आसपास का हमारा टारगेट है। तो यहाँ पर अगर प्राइस सस्टेन कर जाता है इस वाली लाइन के ऊपर और इस वाले को मैं हटा देता हूँ, तो लगभग अगर प्राइस 0.58 से वापस बाउंस करता है तो डेफिनेटली हम अपने टारगेट को अचीव करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं। और ऑन्टोलॉजी के अंदर जो वॉल्यूम है वो ठीक ठाक है, यानी कि कोई भी फेक नहीं लग रही है, तो स्टिल अभी हम कह सकते हैं कि अभी भी हमारे पास अप ट्रेंड का मोमेंटम बाकी है। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास कॉइन एक्सआरपी, और एक्सआरपी का जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था, इस पर फिलहाल में भरोसा नहीं कर सकते हैं। ये वाला एक सपोर्टिव जोन है, इसके नीचे अगर एक्सआरपी आता है तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो सकती है। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास कॉइन है नियो। नियो का भी फिलहाल में ब्रेकआउट हो गया था, लेकिन वापस से प्राइस डंप करने के कारण नीचे की तरफ आ गया है। वेट करते हैं कि इस लेवल पे क्या परफॉर्मेंस रहती है 10.2 के आसपास। अगर इसको भी डंप करता है तो जो हमारा सपोर्टिव रेंज है 9.4 डॉलर का, वहां तक हम इसको देख पाएंगे। अगला दोस्तों कॉइन है हमारे पास ईओएस। ईओएस का जिससे मैंने आपको बताया था कि कल भी ईओएस की बैड न्यूज़ आई थी, आज btc से आता है, तो यहाँ पे इफेक्ट पड़ना ही पड़ना है, तो ऑब्वियसली चीज़ें हुई हैं। और अगर ईओएस कैसे भी करके इस जोन में आता है 2.3 डॉलर की रेंज में, तो लगभग हम यहाँ से एक अच्छा लॉन्ग का ट्रेड भी अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। बट जो बड़ा इसका पैटर्न है ये बेसिकली एक बियरिश पैटर्न होता है, जो कि आपको डिसेंडिंग ट्रायंगल देखने को मिलेगा, तो हमें इस पॉइंट पर आने के बाद भी थोड़ा कॉशियसली यहाँ पे देखना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारे पास कॉइन है wazirx। wazirx ने रैली स्टार्ट करी थी, सपोर्ट के ऊपर अभी भी स्टिल बैठा हुआ है, यानी कि अभी हमें कोई टेंशन नहीं है जब तक कि यहाँ पे 0.11900 को तोड़ के नीचे यहाँ पे नहीं गिरता है। तो wazirx स्टिल है, बट क्योंकि एक और बियरिश पैटर्न है, डिसेंडिंग ट्रायंगल की बात करें तो थोड़ा सा उसको ऑब्जर्व करना भी यहाँ पे बनता है। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास कॉइन है तेजोस। तेजोस की जो पार्टी है वो कल स्टार्ट हुई थी, बट ज़्यादा ऊपर तक नहीं जा पाई, 2.8 के आसपास हिट कर गई है। हालांकि एस्टिमेट था कि अपना जो तीन डॉलर का टारगेट है वो कंप्लीट करेगी, बट अभी हमें कल तक ही क्लियर हो पाएगा कि जो तेजोस है वहाँ पे किस तरह काम करने वाला है, क्योंकि अगर तेजोस यहाँ पे स्टेबल रहता है तो वापस से रैली स्टार्ट कर सकता है अपसाइड में, नहीं तो डाउन का जो हमारे पास 2.4 का लेवल है इस पर हम लोग अपनी लॉन्ग की बीट्स को थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हैं। बट स्टिल थोड़ा सा वेट करो, क्योंकि यहाँ पर अगर डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया तो फिर हमें करेक्शन बड़ा भी यहाँ पे मिल सकता है।
नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास कॉइन है bitcoin कैश, लास्ट कॉइन जिसके ऊपर थोड़ा सा बुलिशनेस थी कल, बट आज क्योंकि btc के कारण सारी चीज़ें डाउन है तो यस bitcoin कैश भी डाउन आ चुका है। आप चाहें तो इसको थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हैं। तो लगभग लगभग जो एरिया है वो हम 227 के आसपास का ही पकड़ के चलेंगे। तो जब तक अब bitcoin cash at least at least इस एरिया को तोड़ नहीं देता जो कि 262 डॉलर के आसपास का है, तब तक अभी इसमें लॉन्ग से थोड़ा आप बच सकते हो। बाकी इसके ब्रेक के बाद हमने जो टारगेट्स देखे थे ऊपर के वो हम यहाँ पे अचीव कर सकते हैं। तो बस दोस्तों सारे के सारे कॉइन यही थे। आई होप आपको समझ आया हो। अपने चार्ट में आप इंप्लीमेंट कर लो जितनी भी चीज़ें हैं, और बाकी अगर कोई चीज़ चेंजेस करनी हो तो वो आप अपने हिसाब से भी। तो दोस्तों न्यूज़ पे चलने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं, वो है दोस्तों bitcoin से रिलेटेड। क्योंकि अगर मैं bitcoin की बात करूँ तो bitcoin में एक बहुत ही सुपर भी यहाँ पर बाई सिग्नल जनरेट हुआ है, और इसको लगाने के लिए मैं सारे इंडिकेटर्स को पहले रिमूव कर देता हूँ और ड्राइंग को भी हम लोग हाइड कर लेते हैं फिलहाल के केस में यहाँ से। ओके, और ये वाले दोनों को तो यहाँ पे आपको जाना है इंडिकेटर्स के अंदर। इंडिकेटर में आपको मिलेगा हैश रिबन करके इंडिकेटर, आपको इसको लगा लेना है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो आपका जो हैश रिबन है वो इस पॉइंट के ऊपर यहाँ पे ऊपर की तरफ क्रॉस कर रहा है, और ये जो हमारे पास आ रहा है ये एक तरीके से बाय इंडिकेटर है। हालांकि ब्लू कलर के ऊपर जनरेट होता है क्योंकि इसके ऊपर प्रॉपर्ली क्रॉस कर जाता है, बट यहाँ पे कोशिश चल रही है कि किसी भी तरीके से इसको यहाँ पे क्रॉस कर जाए, और जब भी ये इसको क्रॉस करता है तो यहाँ पर हमें एक बाय सिग्नल देखने को मिलता है। जब लास्ट टाइम बाय सिग्नल मिला था तो 7200 से प्राइस यहाँ पे चला गया था लगभग 10,000 के आसपास। उसके पहले के अगर हम लोग बाय सिग्नल की बात करें तो वो हमें मिला था लगभग 7,000 पे, जहाँ से प्राइस गया था 10,000 के लगभग रेंज में। इससे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बाय सिग्नल की बात करते हैं जो कि करीबन करीबन हमको मिला था 3500, और वहाँ से bitcoin का प्राइस सीधे 14,000 डॉलर यहाँ पे गया था। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिबन है जो कि हमें हैश रेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे चीज़ें बताता है कि आखिरकार मार्केट में क्या हो रहा है, और ये हाल्विंग के बाद पहला यहाँ पे बाय सिग्नल होगा। तो ये एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है। और इसका जो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि कितना कितना मार्केट ने पीक यहाँ पे करा है, तो लगभग अगर हम लोग स्टार्ट करें 2000 पिछ, मतलब पिछले डेटा से, तो दिसंबर 2011 में जो बॉटम था वो माइनस सिक्स परसेंट का था, एंड वहाँ से जो रैली आई थी 2013 तक वो 6500 परसेंट चली थी। उसी तरह मई, मई के अंदर, जून के अंदर, फरवरी के अंदर, और उसी तरीके से अगर हम लोग प्रीवियस डेटा की बात करें जो दिसंबर में हाई लगा था तो वो यहाँ पे लगा था लगभग लगभग 3200 के आसपास का, आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पर अभी जनवरी में जो डाउन हुआ था और उसके बाद जो पीक लगा था जून के अंदर वो यहाँ पे 285 परसेंट का था। तो इसका जो एवरेज परसेंट है वो 5378 परसेंट के आसपास है। बट मैं कहता हूँ कि इस पूरे को मत गिनो, हम सिर्फ ये गिनते हैं कि जो हमारे पास दो बाय सिग्नल हाल्विंग के बाद जनरेट हुए उनका क्या। तो एक हाल्विंग हमारी हुई थी मई के बाद में, लगभग जून के आसपास हम कह सकते हैं, जो कि 2012 में, तो यहाँ पर 4000 परसेंट का रिटर्न मिला था। और दूसरी हमारी हाल्विंग हुई थी मई के बाद में, तो यहाँ पर हम कह सकते, सॉरी अगस्त के बाद में, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि 3000 के आसपास का रिटर्न मिला था, यानी कि 4 और 3 के आसपास लगभग सात, सेवन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न था। और इस सेवन थाउजेंड परसेंट के रिटर्न को अगर हम हाफ कर देते हैं तो करीबन करीबन तीन साढ़े तीन हज़ार परसेंट का रिटर्न यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। और ये इंडिकेटर शॉर्ट टर्म के लिए नहीं है, पहले ही बता दूं तो आप इसको शॉर्ट टर्म में खुश मत होना, शॉर्ट टर्म में प्राइस गिर भी सकता है, बढ़ भी सकता है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म के हिसाब से है। और अगर यहाँ पे bitcoin का प्राइस किसी भी केस में अगर उसके एवरेज प्राइस पे जाता है जो कि पाँच हज़ार के आसपास का था, जो फिलहाल तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा छोटा पड़ जाएगा, बट इसको हम लोग देखते हैं, तो लगभग अगर bitcoin का प्राइस पाँच हज़ार के लेवल पे जाता है तो bitcoin यहाँ पे फोर लाख लगभग लगभग four lakh eighty two thousand dollar के आसपास जा सकता है। लेकिन जिस तरीके से हमने कैलकुलेशन करी कि हाल्विंग के बाद से प्राइस कितना बढ़ता है, वो करीबन करीबन यहाँ पे तीन हज़ार परसेंट के आसपास आ रही है। तो अगर हम इस वैल्यू को करीबन करीबन तीन हज़ार परसेंट के आसपास लेके आ जाते हैं तो यहाँ पे price two lakh ninety three thousand dollar के आसपास यहाँ पे जा सकता है। तो ये चीज़ें हैं जो कि आप ऑब्जर्व कर सकते हो। हालांकि शॉर्ट टर्म इंडिकेटर नहीं है, ये एक लॉन्ग टर्म इंडिकेटर है जो कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो। लास्ट टाइम बाय का सिग्नल, then pump, then buy का सिग्नल पंप, बाय का signal pump. Last time buy का सिग्नल हमें मिला था सिक्स ट्वेंटी सेवन डॉलर पे एंड उसके बाद से मार्केट ने यहाँ पे पंप करा था। तो ये सारी चीज़ आपको ऑब्जर्व करना इंपॉर्टेंट है। और वीकली में अभी तक इसका क्रॉस नहीं हुआ है, तो वीकली क्रॉस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर वीकली क्रॉस होना मतलब एक बहुत बड़ी बात होती है और उसके बाद ये चीज़ें कंफर्म यहाँ पे हो जाती हैं। तो बस दोस्तों यही थे कॉइन्स के अंदर। अब चलते हैं सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे न्यूज़ आ रही है मिसारी की तरफ से। मिसारी बेसिकली एक आप कह सकते हैं रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन भी है और साथ ही आपको डेटा भी प्रोवाइड कराती है अलग अलग कॉइन्स का। तो मिसारी ने यह बताया कि अगर इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर अपना वन परसेंट अलोकेशन फंड भी कर देता है bitcoin के अंदर, तो bitcoin यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड डॉलर जा सकता है, जिसके अंदर जो फंड्स हैं वो हम बात करें तो यहाँ पे सोविनियर्स हैं, wealth fund, pension fund, mutual fund और फैमिली ऑफिस, फाउंडेशन और ये सारी चीज़ मिला के लगभग लगभग फोर एटी बिलियन का पैसा bitcoin के अंदर यहाँ पे आ सकता है। इसके अलावा और भी फंड्स हैं तो वो लगभग लगभग मार्केट कैप को वन ट्रिलियन डॉलर के आसपास यहाँ पे पुश कर सकता है। और ये ऑब्वियसली बात है, हम सभी को पता है कि लास्ट टाइम 835 बिलियन तक bitcoin ने 20,000 हिट कर लिया था, लेकिन इस बार के सिनेरियो में जो पैसा है वो कम है, लेकिन bitcoin जो है उसकी स्पीड ज़्यादा है, जो कि चौदह पंद्रह हज़ार तक ईजिली यहाँ पे टच कर सकता है तीन सौ साढ़े तीन सौ बिलियन में। तो अगर मार्केट कैप वन ट्रिलियन होता है तो लगभग bitcoin यहाँ पे पचास हज़ार के आसपास यहाँ पे जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों वो आ रही है एक कॉन्टैक्ट लेस यहाँ पर ऐप की तरफ से, जो कि आपको एनएफसी हार्डवेयर वॉलेट के थ्रू यहाँ पे ऑथराइज करता है कि आप अपने क्रिप्टो को स्पेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका नाम है की कार्ड, जो कि क्रेडिट साइज का हार्डवेयर वॉलेट होने वाला है, जो कि फीचर फील्ड के थ्रू यानी कि एनएफसी के थ्रू यहाँ पे काम करेगा और उससे आप कहीं पे भी पेमेंट बस टैप करके ही कर सकते हैं। यहाँ पे आपको private messaging, wallet, DeFi browser, status, ये सारे इंटीग्रेशन भी प्लान इसके अंदर मिलने वाले हैं। और क्योंकि एक ओपन सोर्स ऐप एपीआई होने वाली है या फिर आप कह सकते हो एसडीके होगी, तो आपको एंड्रॉइड के लिए, आईओएस के लिए, गो ब्राउजर, गो ओएस के लिए आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो अच्छी चीज़ है, अगर इस तरीके के फीचर्स आते हैं तो आप टैप करो, आपका पेमेंट हो जाएगा। बस इसमें कुछ पिन का सिस्टम रहता तो ज़्यादा अच्छा रहता, या फिर जो क्वांटिटी हो वो कम हो, क्योंकि ऐसे में कुछ अनऑथराइज अगर ये कहीं गिर गया, कुछ हो गया, तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है और कोई भी फंड को यूज़ कर सकता है। तो हालांकि फीचर बहुत अच्छा है, बट इसमें कुछ सिक्योरिटी लेयर ऐड हो जाए तो और ज़्यादा अच्छा यहाँ पे लगेगा।
अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है टेलीग्राम की तरफ से, और टेलीग्राम के दोस्तों मिलियंस और मिलियंस यूजर्स का डेटा यहाँ पे एक्सपोज हो गया है। हम सभी लोग टेलीग्राम को यूज़ करते हैं और टेलीग्राम सबसे ज़्यादा प्राइवेसी के लिए ही जाना जाता था, लेकिन उसका खुद का भी यहाँ पे डेटा चोरी हो गया है जो कि लगभग 900 एमबी का था, जिसके अंदर phone number, unique Telegram ID और ये सभी की सभी डार्क नेट के ऊपर यहाँ पे बिक रहा है। तो चेक कर लो आप लोगों का तो डेटा कहीं हैक वैक नहीं हुआ है। हालांकि वो तो नहीं कर सकते, लेकिन आपकी जो सेटिंग है, आपकी जो प्राइवेसी सेटिंग्स है, उनको एक बार थोड़ा सा रिन्यू कर लो, देख लो कि उसमें क्या गड़बड़ तो कुछ नहीं हुई है। अगर हुई है तो उसको रीसेट करो, कैसे भी करके प्रॉपर उसको यहाँ पे करो। हालांकि टेलीग्राम की तरफ से अभी तक कोई भी इसके ऊपर मतलब इतना ज़्यादा कोई रिस्पॉन्स नहीं है, बट let's see कि टेलीग्राम इसके ऊपर क्या चीज़ यहाँ पे बोलता है। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है यूएस की तरफ से, और यहाँ पर जो ओके के सीईओ हैं जेहो, उन्होंने यहाँ पे प्रेडिक्ट करा है कि यहाँ पर अगर जो यूएसए है वो अपना सेकंड सिमुलेशन पैकेज यहाँ पे देता है तो यहाँ पे bitcoin ईजिली ईजिली पंप कर सकता है। इन्होंने ये चीज़ बताई कि पहला जो सिमुलेशन पैकेज था वो 2.2 ट्रिलियन डॉलर का था, जो कि उन्होंने मार्च के बिल में एक्सप्लेन करा था। तो bitcoin ने यहाँ पे 58% की ग्रोथ दी, जो कि 6000 से लेकर 10,400 के आसपास लगभग प्राइस यहाँ पे गया था। तो वही चीज़ इन्होंने बताया कि अगर यहाँ पे फिर से अमेरिकन इकोनॉमी के अंदर वन ट्रिलियन डॉलर का पैकेज अनाउंस होता है तो डेफिनेटली यहाँ पे जो प्राइसेस है bitcoin के वो और ज़्यादा फ्लरिश करेंगे। और जैसे कि हमने 58% का देखा था तो हमें और ज़्यादा प्राइसेस में हाइक देखने को यहाँ पे मिल सकता है। आज की दोस्तों जो आखिरी न्यूज़ आ रही है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, क्योंकि आप सभी को पता होगा 7-Eleven, CVS और राइट एड करके जो आप कह सकते हो जो चेन है और जो रिटेलर चेन है, ये सभी पे दोस्तों लिबर्टी एक्स करके वो अपने 20,000 स्टोर के ऊपर यहाँ पे bitcoin को कैसे बाय करने के एटीएम्स को इंस्टॉल यहाँ पे करने वाली है। 7-Eleven बेसिकली बहुत ज़्यादा फेमस चेन है जो कि आपको पूरे वर्ल्ड वाइड में देखने को मिल जाती है। इंडिया में मेरे को नहीं पता कि ये है कि नहीं, लेकिन वर्ल्ड वाइड ये एक डिस्ट्रीब्यूशन चेन है जहाँ पे कि आप ग्रॉसरी की शॉपिंग कर सकते हो। जैसे कि हम लोकल किराना पे जाते हैं, जो छोटी छोटी दुकानें होती हैं हमारे आसपास जो कि एक ब्रांड जैसी चलती है, उसी तरीके से यहाँ पे 7-Eleven है। तो यहाँ पर इस जो कंपनी है जिसका नाम है यहाँ पे लिबर्टी एक्स, इन्होंने यहाँ पे पार्टनरशिप करी है जो कि 45 यूएस के स्टेट्स के अंदर 25,000 लोकेशंस के ऊपर 20,000 एटीएम्स को यहाँ पे इंस्टॉल करने वाली है, जहाँ पे आप bitcoin को कैसे बाय यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे 7-Eleven, CVS pharmacy और रिट एड फार्मेसी, ये तीनों कंपनीज ने यहाँ पे एग्री करा है और इनके ही स्टोर्स में यहाँ पे सारी चीज़ें लगने वाली हैं। अगर आप इस इमेज के अंदर देखने की कोशिश करते हो तो यहाँ पे आपको मैं इसको बड़ा करके दिखाता हूँ। तो ये जितने भी डॉट्स हैं सारी की सारी वो जगह हैं जो कि मार्क करी गई हैं और जहाँ पे कि bitcoin के जो एटीएम है वो लगेंगे और वहाँ पे जाके यूएसए के पर्सन ईजिली कैश डाल के bitcoin को परचेज यहाँ पे कर सकते हैं। सो आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो को पसंद हो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करेगा। दोस्तों चैनल फर्स्ट में आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप इसी तरह का इंटरेस्टिंग यहाँ पे पा सकें एंड पूरे मार्केट से अपडेटेड रह सके। तो मैं मिलता हूँ आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.